तो वो अपना लैपटॉप में काम कर रहा है और ये शैतान है, ये कहीं बाहर से आया था, इसकी भी अभी छुट्टी चल रही है।
Hello.
Hello.
Good afternoon. Good evening.
नहीं, आफ्टरनून ही अभी। हेलो एवरीवन, नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel S GoodLife में। आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और एकदम खुश होंगे। आज है तीसरा Navratri, माँ चंद्रघंटा का दिन। तो आज दिन आ, है थर्सडे का, और थर्सडे को आपको पता ही है मैं कोई अपना जो है बिजनेस का काम नहीं करती, ऑफ रखती हूँ। <laughs> तो आप देख सकते हैं रिलैक्स मूड में मैं लेटी हुई हूँ नहा धो के। और मैंने किया था वीडियो का जो ब्लॉग आपको मिलेगा उसका वॉइस ओवर आज के दिन तीसरे Navratri को जो आपको व्लॉग मिलेगा उसका वॉइस ओवर साथ साथ ही मैं करती हूँ, इतना टाइम मिलता ही नहीं कि पहले रेडी करके रख दूँ, तो बस इसलिए चश्मा मैंने लिया हुआ है। तो यहाँ पे अब मैं लेटी हुई थी, मैंने चलिए आज का व्लॉग शुरू करते हैं। तो आप सभी को तीसरे Navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज ईद है, तो जितने भी मेरे मुस्लिम व्यूवर्स हैं सभी को ईद मुबारक, ईद की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईद वैसे मुबारक ही बोलते हैं ना, ईद मुबारक हो सभी को। वैसे मैंने फ़ोन पे तो भेज ही दिया था, जिन जिनका मुझे मतलब याद है कि हाँ याद आना, देखो होता है कि पता नहीं कितने लोग हैं व्हाट्सएप पे मोमडन कितने नहीं होंगे वो मुझे नहीं इतना ध्यान था, पर जो जो भी मुझे ध्यान आया मैंने सबको भेज दिया। अच्छा लगता है भाई मुझे भी तो आप लोग विश करते हो, और कितने तो मेरे मुस्लिम व्यूवर्स हैं जो मुझे आ, मेरे पूरे फेस्टिवल विश करते हैं। तो आप सभी को एक बार फिर से पूरी फैमिली की तरफ से ईद मुबारक। तो जी आ, ये जो है व्लॉग तो आपको लेट लेट मिल रहे हैं घर जाने की वजह से, क्योंकि आप लोग बोल रहे थे कि घर नहीं जाती, आ, मतलब आपको लग ही रहा है कि दीपिका आई हुई है और घर नहीं जाती क्या अमृता। तो घर तो हम होके आ ही गए थे, उस बीच में दो दिन मैंने नहीं किया था बिज़नेस का काम, तो इस वजह से ना वहाँ के व्लॉग चल रहे थे, तो ये आपको लेट मिल रहे हैं व्लॉग, इसके लिए वेरी वेरी सॉरी। और यहाँ पे देखिए दोनों भाइयों को दिखाती हूँ मैं बैक कैमरे से।
ये देखो, श्रेय कर रहा है अपना काम, उसका कुछ कॉलेज का काम है तो वो अपना लैपटॉप में काम कर रहा है। और ये शैतान है, ये कहीं बाहर से आया था, इसकी भी अभी छुट्टी चल रही है, इसके स्कूल नहीं खुल रहे और और यह दुकान से भी छुट्टी पे है, शाम को जाएगा। <laughs> और मुझे कर रहा है मना कि मम्मी क्या करोगे जाके। तो मैं तो खैर देखूँगी, जाऊँगी, नहीं जाऊँगी। और इस रूम में ही ना, गर्मियों में इसमें ही हमें अच्छा लगता है। देखो आश्रय ने न्यू टी शर्ट पहनी है। पास से दिखाते हैं श्रेय की टी शर्ट कैसा श्रेय? किसी को hi hello
Hello
hello.
good afternoon good evening होने वाली है तो।
नहीं आफ्टरनून नहीं अभी। तो जी ये अपना काम कर रहा है और बस मैं लेटी हुई थी। तो मैंने सोचा कि चलिए आज जो है अलग तरीके से आज का व्लॉग हम स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से। अब दिखेगा फ़ोन में, आँख भी नहीं खुलती है मेरी तो सच में, अब बिल्कुल भी बिना चश्मे के। तो कैसा चल रहे हैं आपके Navratri और गर्मी कितनी हो गई है? फुल गर्मी शुरू हो गई है, मतलब फुल उतनी नहीं है कि बिल्कुल एसी की ज़रूरत पड़ रही है, एसी तो अभी नहीं हम चला रहे हैं। हालांकि आजकल में रोज़ बोल रहे हैं चला लो चला लो, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि Navratri Navratri हम नहीं चलाएंगे, तो उसके बाद देखते हैं, या फिर आज भी ये चला सकते हैं बोल रहे थे, क्योंकि एसी दूसरे रूम में है, इसमें तो है नहीं, पर इसमें ना थोड़ा ठंडी रहती है, मतलब ठंडक सी रहती है, ऐसे ही काम चल जाता है। तो जी इस, इसमें ही अगर हमें दोपहरी में रह घर में रहना होता है ना तो फिर हम इसमें ही रहते हैं। हालांकि आज ही है ये दोपहर का टाइम, इस टाइम तो मैं रोज़ लाइव करती हूँ, मतलब दोपहर में रोज़ लाइव करती हूँ दुकान से आने के बाद, पता ही नहीं लगता कि पूरा दिन कहाँ चला जाता है। लेकिन आज थोड़ा सा घर का भी एक्स्ट्रा काम करना है, मतलब किया है, थर्सडे में मैं करती हूँ, और अब थोड़ा सा रिलैक्स भी कर रहे हैं, रेस्ट भी कर रहे हैं। अब मैं आ, थोड़ा सा सोच रही हूँ कुछ काम और एक्स्ट्रा करने की। हालांकि कपड़े पड़े हैं प्रेस के बहुत सारे, पर एक दिन ए, उसमें क्या क्या करूँ क्या क्या ना करूँ। पहले मेरा मन था कि हम जाएंगे मंदिर आज, फिर बच्चों का मन नहीं था इतना ज़्यादा, क्योंकि श्रेय को भी अपना कॉलेज का काम था और अंश भी अपना कुछ काम कर रहा था, ये भी किसी फ्रेंड के पास गया था अपने। मैंने चलिए जोर ज़बरदस्ती नहीं करते जब मन नहीं है तो फिर मैं भी काम में लग गई। पहले श्रेय ने भी काम में हेल्प करी काफ़ी, श्रेय ने भी आज काम किया, छुट्टी के दिन वो करता ही है, आपको पता ही है। और नहा धो के फिर हम जो है बैठ गए। मन था साड़ी पहनूंगी, फिर मैंने चलिए साड़ी नहीं पहनती, सूट ही पहन लेती हूँ, तो फिर सूट ही पहन लिया।
ऐसा हमारा आज का अभी तक कर रहा। अब देखते हैं मैं शॉप पे जाती हूँ, नहीं जाती हूँ, क्या करती हूँ, क्या नहीं करती हूँ। किचन में आई थी, कुछ चाय का टाइम भी हो रहा है, कुछ खाने पीने का टाइम हो रहा है, तो बस वही सब देख रही हूँ। किचन एकदम साफ़ सुथरा क्लीन पड़ा हुआ था। आ, बच्चों ने तो पहले खा लिया था, लेकिन अब चाय का टाइम हो रहा है। तो आज ईद है और ईद में आई थी जो ईद में वो मीठी खीर, सीर बोलते हैं, जो भी आप बोलते हो, जिनकी ईद मनी है, तो यहाँ पे आई थी, तो बस वही मैं दे रही हूँ। फ्रिज में रखी थी, ठंडी हो गई है। और हमारे यहाँ पे दो जगह से आती है, एक जो है मेरी शॉप के सामने हमारे टेलर मास्टर हैं, जो कि पहले से इतने सालों से, जब से हम हैं इतने सालों से, तब से ही हैं यहाँ पे। और एक हमारे दूध वाले भैया हैं, तो इस तरीके से। और हमारे यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब वो उनके घर का है, वो मुस्लिम हैं, वो हिंदू हैं, मतलब ऐसा कुछ नहीं है। सब वो भगवान के दिए हैं, सब भगवान को मानते हैं, कोई अलग तरीके से, कोई अलग तरीके से, हम अलग तरीके से मानते हैं, ये अलग तरीके से मानते हैं, पर ऐसा कोई भेदभाव नहीं होता कि नहीं खाएंगे। हाँ, मैंने, मैं तो नहीं, मेरा तो फास्ट है, लेकिन बाकी घर वाले सब कुछ खाएंगे पिएंगे, तो इस तरीके से होता है। और ये, ये तो गए थे अपने ऑफिस के स्टाफ में भी, पर इन्होंने वही है कि हमारे यहाँ पे लहसुन प्याज नहीं खाया जाता नौ दिनों तक, बस ये है कि मीठा वगैरह जो था थोड़ा बहुत खाया होगा। हाँ, हम बाहर का कोई सब्ज़ी किसी की यहाँ की और जो है बाहर का किसी भी शॉप पे से जैसे ले आते हैं बच्चे कुछ भी, तो वो कुछ भी हम नौ दिन तक नहीं खाते हैं, ना बच्चे खाते हैं, इतना हम परहेज करते हैं। देखिए सबका अपना अपना तरीका होता है। कुछ लोग ऐसे हैं जो Navratri के अखंड ज्योति भी जलाते हैं, प्याज भी खाते हैं, प्याज की सब्जी भी बनती है, सबका अपना अपना तरीका है, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे बातों बातों में अब मैं मिल रही हूँ आपसे रात के टाइम पे। आ, मैं चली गई थी फिर शॉप पे, मुझे काम आ गया था और मुझे जाना पड़ा, तो बीच का कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हो पाया, मैं ही नहीं थी तो रिकॉर्ड कैसे होता। चाय पानी के बाद फिर मैं चली गई थी। और ये मेरा रात का टाइम है नौ बजे का। अब आप बोलो कि नौ बजे कौन पूजा करता है, तो जी मैं पूजा नौ बजे करती हूँ, क्या करूँ, मैं पहले शॉप पे रहती हूँ पूजा के टाइम पे, फिर खाने का ज़रूरी होता है, कुछ हेल्प श्रेय करता है, श्रेय हेल्प क्या करता है, श्रेय बना ही देता है दाल चावल वगैरह। तो मैं अपना पाठ करने इस टाइम बैठ जाती हूँ आराम से, इत्मीनान से। एक घंटा लगता है तो मैं आराम से पाठ करती हूँ। ऐसा नहीं है पूजा नहीं होती है, शाम को पूजा रेगुलर ही होती है, पापा करते हैं, श्रेय रहता है वो करता है, तो मतलब उस तरीके से पूजा होती है, पर मैं नहीं कर पाती। मेरा जो पाठ करने का टाइम है वो फ़िलहाल इस Navratri में यही है और ऐसे ही मैं करने वाली हूँ। जो नवदुर्गाओं का नौ दिन का पाठ होता है, दुर्गा सप्तशती, वो।
तो चलो जी, ये भी मैंने आपको बता दिया। और अब मैं आज का कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मैं हो जाऊँगी काफ़ी लेट और मेरी तो खिचड़ी ही बनी है। तो अब मैं आपसे मिल रही हूँ यहाँ पे next time, next day, next time next day. तो ये है नेक्स्ट डे की क्लिप और इसमें भी मैंने प्रॉपर सुबह से नहीं किया था क्योंकि कुछ व्लॉग रखा हुआ था, फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे व्रत में ही खाने पीने की थोड़ी सी तैयारी कर रही हूँ। ऐसी नहीं है प्रॉपर मेरी तैयारी पहले से सारी कुछ हो जाती है, दो तीन दिन बीत जाते हैं ऐसे ही करते करते। पर शॉप का काम है, घर का काम है, वो सबसे इम्पोर्टेंट है, जबकि खाने का पहले होना चाहिए, आप भी यही बोलोगे, पर मेरा हो जाता है कभी-कभी ऐसे, टाइम मिलता ही नहीं है। तो बस आज जो है नवरात्रा, फोर्थ नवरात्रा है और आज आप देख रहे हैं ये मेरी थोड़ी सी खाने पीने की तैयारी हो रही है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा घी ही डाल दिया था, ऑयल वगैरह नहीं डाला। लो आंच पे मैं इनको थोड़ा सा भून लेती हूँ। कई बारी ना मैं बहुत तेज़ आंच कर देती हूँ, जल्दी में किसी काम में लग जाती हूँ, तो आज मैं इत्मीनान से लगी हूँ, धीरे धीरे इनको अच्छे से भूनूंगी, नहीं तो कड़वापन आ जाता है। फिर एक बार ना श्रेयांश ने भूनी, मतलब ऐसे भूनी बोल देते हैं हम, फ्राई करी, तो वो थोड़ी सी मतलब कड़वापन आ जाता है ज़्यादा होने के बाद। तो बस मैंने घी इसलिए डाला था क्योंकि इसके बाद मुझे करने हैं मखाने, नहीं तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं थोड़ा सा, उसी में करती हूँ। व्रत की मैंने घी के साथ ही कर ली क्योंकि इनमें घी जाता तो नहीं है, जितना मैंने डाला था उतना का उतना ही बच जाएगा। तो इसमें मैं डाल दूँगी मखाने, मखाने भी कर लूँगी। और मखाने में ऐसा है घी चाहे आप जितना डाल लो वो सारा ही ख़त्म हो जाएगा, मतलब मखाने सारा घी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे बहुत ही थोड़ा डाला है, ज़्यादा घी वाले ना फिर वो अच्छे नहीं लगते, ज़्यादा क्रिस्पी नहीं रहते काफ़ी टाइम तक। तो ये यहाँ पे मैंने बहुत ही हल्का सा घी लिया है जिसमें थोड़ी सी खुशबू हो जाए, बाकी घी इसमें डाल लेते हैं अच्छे से। घी में आप फ्राई करना चाहें घी में भी कर सकते हैं, सबकी अपनी अपनी पसंद होती है। तो मैं इनको बस ऐसे ही थोड़ा सा जो है कि घी का टेस्ट भी आ जाए, मतलब खुशबू भी आ जाए और बहुत ज़्यादा ये घी में भी ना हो। तो उस तरीके से इनको भी मैं लो आंच पे ही धीरे धीरे करके थोड़ा सा भून लूँगी। और मखाने बहुत जल्दी हो जाते हैं, बस ये है कि जैसे ही हम इनको तोड़ के देखते हैं तो फिर वो अच्छे से टूट जाते हैं, तो मखाने हमारे हो गए हैं इस तरीके से। और कलर भी हो गया है, देखिए कलर चेंज हो गया और क्वांटिटी भी कम हो जाती है भुनने के बाद। पहले अगर कच्चे मखाने होते हैं तो वो कितने मतलब लगते हैं, पहले पैन भरा हुआ लग रहा था, अब ये थोड़े से ये देखिए अच्छे से हो गए हैं, टूटने लगे हैं। और बस अब जो है गैस में बंद कर दूंगी और फिर इनको निकाल लूँगी। कभी भी, कभी जब मैं सोचती हूँ कि चलो आज तो जो है करना ही है तो मैं कर भी लेती हूँ। कई बार देखो हो जाता है, बहुत सारे काम होते हैं, बिज़नेस का काम भी देखना होता है। कई बार ऐसा है शॉप पे भी नहीं हूँ, घर में भी टाइम नहीं मिलता, व्हाट्सअप देखना होता है, सारा कुछ करना होता है, अपने सैम्पल्स वगैरह भी देखने होते हैं, ऑर्डर भी करने होते हैं, बहुत काम होता है। तो वो सारा कुछ ऐसा नहीं है कि रोज़ रोज़ आपके साथ शेयर करूँ, दिखाऊँ, अब मैं ये कर रही हूँ वो कर रही हूँ, तो वो बहुत ज़्यादा हो जाता है।
तो बस एक घंटा अब हम कोई सैंपल आए हैं, देखना, सिलेक्ट करना, फिर बात करनी, फिर ऑर्डर करना, उसमें निकल जाता है कई बारी तो। होते होते लेट भी हो जाता है तो इस तरीके से रहता है मेरा। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी चीनी ली थी और उसमें आधी कटोरी से ज़्यादा मैंने पानी डाला था। यहाँ पे मैं थोड़ा सा मीठा बना रही हूँ और मीठा भी कोई मावा वगैरह, खोया वगैरह कुछ भी नहीं है, बस मिल्क पाउडर के साथ बनाऊँगी सिंपल सी नारियल की बर्फ़ी। मीठा यहाँ पे आपको ज़्यादा लग सकता है, मैंने एक कटोरी भर के चीनी ली है, आप चाहे कम भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये कड़क वाली बर्फ़ी बनेगी, ऐसा भी नहीं है कि बहुत सॉफ्ट बनेगी, क्योंकि इसके अंदर खोया नहीं है। और मैं रेडीमेड खोया बाहर का व्रत में नहीं खा रही हूँ और घर में खोया बनाने का मेरा टाइम नहीं लगता, तो मैं इसमें मिल्क पाउडर ऐड करूँगी। यहाँ पे घर का ही ये सूखा नारियल है जिसको मैंने पीस लिया है मिक्सी में, छोटे-छोटे पीस कट करके फिर उसको पीस लिया मिक्सी में। और यहाँ पे जैसे ही हमारी चाशनी गाढ़ी सी हो गई है, थोड़ी सी हनी जैसी कंसिस्टेंसी आ गई है, तब मैंने इसमें नारियल डाल दिया है और बस इसको अच्छे से चलाऊंगी थोड़ी देर और ये हमारी जो चाशनी है वो थोड़ा सा थिक होना शुरू हो जाएगी। इस टाइम पे फिर मैं इसमें डाल दूँगी एक कटोरी भर के मिल्क पाउडर। ये देखिए गाढ़ी हो गई है और फिर बहुत ही जल्दी इसकी कंसिस्टेंसी चेंज हो जाएगी, एकदम हार्ड हो जाएगी अगर बहुत ज़्यादा इसको थिक कर लेंगे। अगर हम इसमें खोया डाल दे इस स्टेज पे, मिल्क पाउडर ना डाल के थोड़ा सा इसको अभी और हम पका लेते, क्योंकि खोया फिर जो है काफ़ी सॉफ्ट बना देता है, तो वो फिर नहीं जमती, मतलब उठती ही नहीं है, फिर वो फैली फैली रह जाती है। तो अब क्या करेंगे, अब इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल अच्छी हो गई है। अब मैं इसमें डाल दूँगी मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से खोया भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने सूखा ही इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। और बस नारियल की जो उसके अंदर चिकनाहट थी, जो भी मतलब नारियल का घी होता है वो उसके अंदर था ही, बस वही इसमें काफ़ी होगा। उससे ये ये है कि ये थोड़ा सा, जैसे कि मैंने बोला, कड़क वाली बर्फ़ी बनेगी, मीठे वाली। इसमें हम लौकी भी ऐड कर सकते थे, खोया भी ऐड कर सकते, लौकी की बर्फ़ी नारियल की मिक्स करके भी हम बना सकते थे, आ, लेकिन लौकी नहीं थी। और बस मुझे आज थोड़ा सा टाइम था, मैंने ये जो भी है जैसे भी है चलिए थोड़ा सा मैं कर लेती हूँ।
ये देखिए, बस थाली में मैंने घी लगाया और ये सारा मिक्सचर इसमें डाल दिया और ये थोड़ी ही देर में जम जाएगा। और जो थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि ज़्यादा हो जाएगा कढ़ाई में, तो थोड़ा सा मैंने उस कढ़ाई, सॉरी थाली में, तो थोड़ा सा मैंने कढ़ाई में रख लिया, उसको मैं अलग से कटोरी में निकाल के रख दूँगी, वो एकदम जम जाएगा। इस तरीके से है ये, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है जमने में। ठंडा होने पर इसके पीसेस काट दूँगी। तो इस तरीके से बिना खोए की मिठाई बन के हमारी रेडी हो जाएगी। आप ज़्यादा मीठा पसंद नहीं करते हैं तो आप मीठा इसमें कम भी रख सकते हैं, नारियल की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। इस तरीके से हो जाता है। और अब मैं बना रही हूँ रात का खाना शॉप से आने के बाद, फिर से रात को ही मिल रही हूँ रात से।
मतलब दिन में वो काम किया, वो मैंने आपके साथ शेयर किया। कढ़ाई मैंने रखी और उसमें डाल दिया घी, और घी गर्म होने के बाद हींग, जीरा, धनिया, कश्मीरी रेड चिली, हल्दी, ये सारे नॉर्मल मसाले डाले और बिना प्याज का खाना बन रहा है, ये आपको पता ही है। और फिर इसमें अदरक और हरी मिर्च, टमाटर का पेस्ट ऐड कर दिया है। अच्छे से करेंगे इसको मिक्स। बाकी की तैयारी मैंने कुछ भी नहीं दिखाई क्योंकि वो मेरे से पहले श्रेय ने कर दी है। आ, जैसे चावल भिगा के रख दिए हैं और जो मैं थोड़ा राजमा भिगा के गई थी वो उसने बॉयल कर दिया है। आलू बॉयल रखे हैं। आज मैं बना क्या रही हूँ, आलू और राजमा मिक्स करके बना रही हूँ। सॉल्ट ऐड कर दिया है टेस्ट के हिसाब से और पहली बार ही मैंने इस तरीके से ट्राई किया है आज। ये क्या था, जो बड़े वाला मखनी वाला राजमा होता है वो था, तो वो थोड़ा था, तो मुझे लगा कि चलिए आज जो है जैसे चने आलू हम बना लेते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही मैंने आज ये सब्ज़ी बनाई है, मतलब बनाने वाली हूँ। गरम मसाला ऐड किया, कोई बाहर का मसाला भी मैं ऐड नहीं कर रही हूँ कोई भी, क्योंकि क्या होता है पैकेट हम लाते हैं और अपने उसमें जार वगैरह में भर के रख लेते हैं, तो उसका ये नहीं पता रहता कई बारी कि उसके अंदर इंग्रेडिएंट क्या-क्या थे। तो इसलिए मैं घर का ही मसाला कसूरी मेथी डाल दी है थोड़ी सी, और यहाँ पे थोड़ा सा छलक गया था, वो चमचे के ऊपर डल गया। तो ये राजमा बॉयल हो गया था, ये मैंने इसमें डाल दिया है, ये श्रेय ने करके रख दिया था। और आलू पहले ही आजकल आलू बॉयल करके रखती हूँ, फास्ट की वजह से कुछ भी ना बनाने का टाइम मिले तो आलू फ्राई कर लो, तो इसलिए आलू रखे हुए थे। बस आलू मैंने इस तरह से थोड़े से आ, मतलब फोड़ लिए हैं और इसमें डाल दिए। तो ये राजमा और आलू की सब्ज़ी बोलूँ इतनी टेस्टी बनी थी, मतलब मैंने नहीं खाई लेकिन बच्चों ने खाई, इन्होंने खाई, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई चावल के साथ। तो आप इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं अगर आपके पास भी राजमा कम है और आपका बनाने का मन है। तो इस तरीके से मैंने ये सब्ज़ी जो है कवर करके छोड़ दिया पकने के लिए। यहाँ पे चावल भी बन गए हैं, इनका मैं पानी निकाल दूँगी। और ये बना है मेरा खाना। मेरा खाना बहुत टेस्टी है। ये है सामक के चावल की खिचड़ी, जिसमें मैंने एक छोटा सा आलू, एक टमाटर, और थोड़ी सी लौकी डाली है आ, पीस पीस करके मतलब ग्रेट नहीं करी कुछ लोग कद्दूकस करके डालते हैं तो मैं पीसीस करके छोटे छोटे डालती हूँ और बस सैलड में है खीरा और दही आप चाहें तो हरी चटनी ले सकते हैं हरे धनिया पुदीने की। तो इस तरीके से मेरा आज का डिनर रहने वाला है और आज के व्लॉग का एंड यहीं पे कर रही हूँ। कुछ भी पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलती हूँ आपसे बहुत जल्द। कुछ लोग बोलते हैं खाना भी इसी में व्लॉगिंग भी इसी में ये वो इसी में। लोगों का काम है सिर्फ bolna और मेरा काम है दिखाना। तो आप देखते रहिए एंजॉय करते रहिए। Thank you bye bye.